हेलो नमस्ते वेलकम तु मैथ अडिक्शन रह यस वीडियो मा हामी डिसकस करने साँ सपे प्रगार का बैंकिंग रह लोकसेवाइग्जाम्स को लागी इंपोर्टन तोपिक युणिटरी मैथर्ड अथवा आई किक नियम रह यस वीडियो मा हामी युणिटरी मैथर्ड को कही बेसिक कंसेप्स रगार प्रग्लम सरको इसकेशन गरने साँ वीडियो एंड समभर नुवाला तबाइपके कही नाया को रसीखेर जान होने साँ सो वि युणिटरी मैथर्ड we first find the value of a single unit 1 and then find the necessary value with the help of single unit value कुनेबनी कुरालाई एकाई मा परिवर्तन गरी तेस पसी आवच्यक मान निकालने प्रखेरालाई अईकिक नियम भनीन सा सो येलाई simple भासमाक्की बुजनोस बन्दाहरी unitary method मा पोहला हामी unit को value निकाल चाँ unit बननाले क्ये हो एक को value निकालेंच रो यो एक को value निकाली सके बसी तेस बसाडी तबाई जुन्सुगे value बनी निकालना सकनोंच तेसले कुनिपनी कुरालाई एक मा परिवर्थन गरेर तेस पसी आवशेक मान हरू निकालने प्रक्रियालाई हामी unitary method बनेर बनने गर्शाँ है अब युनिटरी method मा दुई किसिंगो variation को बाले मा बुजनो अतिने आवशेगुँँच पोईलवाला सा direct variation जसलामी प्रतेक्षय बिशराण बनेर बनने गर्शाँ दोसरो सा indirect variation जसलाई अप्रतेक्षय बिशराण बनेर बनने गर्शाँ अब अथवाई एसलाई एसरी भुजनोस जस्ते मानों आमिस्तिंगा दुई यवटा कुराशाँ एर बी यदि A को भाल्यो बोड़ दाखेरी B को भाल्यो बने बोड़ सा रए को भाल्यो गड़ दाखेरी B को भाल्यो गड़ सा बने योकी सिम्को बिशराण लाई प्रतक्षय बिशराण अथवा direct variation बनेर बनने गर्शाँ सो direct variation मा के उन्छा वन्दायरी योटाचीज बोड़े वने औरको चीज बोड़ सा रए योटाचीज घटे वने औरको चीज पोने गड़ सा इसको उधारन हामी एक सिन पसिह रने समय ता indirect variation मा केऊंच, मानो दू योटा कुराचन a र b यदि a को भैल्यू बोड़े वने b को भैल्यू घटने र a को भैल्यू घटे वने b को भैल्यू बोड़ने लो दू means अब बिपरिद दिशामा हेंचल योटा बोड़े वने ओर को घट स र एवटा घाटे बने और गो बडश तेसला हामी आ प्रतक्षे बिचरण अथवा इन डारेट वेरेशन बने र बन्ने गड़शों प्रब एसको हामी कि उधारण एर समय तो यो दू योटा वेरेशन लाई उधारण द्वारा बुच्छों जसते डारेट वेरेशन या प्रतक्षे बिचरण को उधारण की गिचान इसमा क्वांटिटी र कोस्ट एसला है तबा एसरी बुझनूस जसते एवटा पेन चाहे न एवटा पेन को मुल्ले मानो 15 रुप्या पर्श यो एक भने हो कि हो क्वांटिटी ओफ पेन हो पेन को मात्रा रोग पंद्र बने को कि हो तईसको मुल्ले हो ये दी हाम ले पेन को संख्या बढ़ाई दियो चस त्यमानों दुई पेन बनने हो दुई पेन को ये दि हमले कोस्ट निकाले वने पक्येवनी बढ़े आउसा कत्याउसा 30 रूपयाउसा सो तबा यहरंदू सेसमा जब कौन्टीटी बढ़ी रहेगोचा तेती हेर प्राइस बनी बढ़ी रहेगोचा अथो आ कोस्ट बनी बढ़ी रहेगोचा सो एक चीज बड़दा हे री औरको चीज पनी बड़ी रहेगो छा बने यो अवस्तालाय हमी बनने गर सो डायेक्ट वेरेशन तेसले क्वांटिटी रा कोस्ट को भीचमा हमेशा डायेक्ट वेरेशन हुन्च बने रो भुजनू साइता तेसे करने और कोसा डिस्तैंस एण ोस्ट डिस्तैंस बनाले दूरी दूरी रो कोस्ट को भीचमा भने डायेक्ट वेरियसन उन्च ओण साइ स्थै काम डिस्तैंस ररी सम्मत ःवले जानू पुर शांवने किराया पनी की गरना परस बेस दिना परस सो distance रो cost को बीच्वापनी direct variation उन्छ एत अब आउसा man रो work मानिस रो काम धेरे जना मांचे ले धेरे काम गरना सक्स मांचे थोरे बग़े बने थोरे काम होंच तेसले यवटा बढ़े बने औरको बनी बढ़चा यह हुटा घटे बने औरको पनी घटचँ तैसले मेनर वर्क को भीसमा पनी डारेक्ट वेरिशन हुँचा है अब आउसा इस्टेंस रटाइम बड़ी दूरी कवर गरना बड़ी समय लागसा कॉम दूरी कवर गरना कॉम समय लागसा तेसले distance र टाइम को 20 मा पनी direct variation होंच, यसते और उधारण पनी होना सक्सु नहीं ता, यो के प्रमुक एग्जाम्पल हो, जो आमी question मा पनी यूज़ गर संग, तेसले distance र टाइम को 20 मा पनी direct variation होंच, यसते मैन र टाइम, अब यो टाइम मा डेल्स पनी होना सक्स, आवर्स पन इनडाइम वेरीशन होंच, योटा बडे मने अर्गो गटीहाल से, योटा गटे मने अर्गो बडेः आल से अब आवसले मैन र आपीशेंसी, चम्ता को बिचमा अब यसले तबा यसरी बूजनोस, बड़ी चम्ता वाला मांचे चहावने, कम मांचे वहाई बनी काम करन शक् सम्ता यदी कॉम्स हावने मांची को संग्या बड़ावन बड़चा तेसले मैन रएफिशेंसी को बीच मां अमेशा इन्डारेट्ट वेरियेशन उन्च अब नेरा पुझन उसाइता अब या नेरा येवड़ा तपैको लागी येवड़ा टिप्च यो आती महतो पून रिलेशन ओ येला याद गन्दवाला आमी धेरेज़सोर टाइम और वक संग रिलेटेट प्रोब्लम मा येसला यूज गरने साँ अब कुने होने प्रश्ण मा हमलाई मैन, डेज, आवर, एफिशेंसी, वक यो कुरारो दी एक होन्च यो सपपई कुरा एक चोटी उपलप्त ना होना पनी सक्सा इता कुने एक्वेशन मा खाली यो दोईटा चीज मात्रो गीवन होला, कुने मा तीन ओडा गीवन होना सक्सा, कुने मा चार ओटा होना सक्सा, कुने मा पास का पास पनी होना सक्सा यो पास बंदा बेशीज चाई होते ना हैता यदी हमला यो चीज़ वरु दियेगो छा दुयोटा सेट को लागी दुयोटा गुरूप को लागी बननुस पोहिलो गुरूप औनी दोसरो गुरूप त्यो बिलामा हमी यो रिलेशन को प्रोयोग गर्र सजले संग पत्ता लगावनों पर नेकुरा निकालना सक्साओं यसले की बन्चा बन्ना है रि पोहिलो समुवगो पोहिलो गुरूप को मैन को संख्या डेश को संख्या आवर को संख्या र एफिशेंसी यो चारवणाला गुणा गर्ने र भाग कसले गर्ने कामले भाग गर्ने र दोसरो सेट को मैन को संख्या डेश को संख्या आवर को संख्या र एफिशेंसी लाई यो चारवणाला गुणा गर्ने र भाग कसले गर्ने कामले भाग गर्ने तर डबलो टूले सो यो रिलेशन धेरे प्रश्णमा प्रयोक गरना सकींच लब आमें डिस्कस गरने समू प्राब्लम्स विद्ट टू और थ्री पैरामेटर्स दुई वा तीन विचर भएको प्रश्णारू यो प्रश्णारू कसलाई सजिलनो लागना सक्ष तर मा एकदमें बेसिक लेबल गोट वीडियो बराए रहे गोगनाले मा यो प्रश्णारू को सर्चा गरना जरूरी सा तागी तमाई सपपई को कंसेब्ट चाई एकदम क्लियर हो साईत तेसले कोईशन सरू ईजी लागेता पनी इम्पोर्टेंट्शन हेरना साई नच्छुट्या उनुवाला Q1. If the cost of 25 kg of rice is Rs. 1250 What is the cost of 40 kg of rice of the same type? 25 kg चामल को मुल्ले रू 12-50 पर्शा भने उस्ते प्रकार को 40 kg चामल को मुल्ले कती पर्शा अब यो प्रशनलाई हामी दूई तरीका वड़ो सॉल्व गरने सुँँँँपोईलो मेथड हेरनुस यो हो एकदम बेसिक fundamental unitary method या नेरा solution लेखे हो सा यो तबैको आपनो reference गोलागी हो कसला language लेकनमा समस्या होंच तीनियोर गोलागी हो मै यसलाई नेपाली मा translate गर देता तेरा बताऊंशो चो तबैलाई बहासा को समस्या होता नाइता चस्त यो प्रश्णमा केचा बन्दा हैरी हामे संग चामल को क्वांटेटी चा क्वांटेटी बनेगो मात्रा चा अनी तबाई संग चामल को कोस्ट चा अथवा मुल्य चा बनेर बुजनुस पहला मों प्रश्णमा दियेको चीज हरू लेखिरेको 25 किलो चामल को मात्रा हुदा हैरी मुल्य परिरास 12 से पशास प्रचामल को मात्रा येरी 40 किलो गर दिने होवने मुल्य कती परला प्रश्णमा लेखिरेको अब तबाईले येसमा मुल्य निकालने हो मेन कुडा हामले कोस्ट निकालने हो तो कौस्ट लाई हमेशा यो is equal to को right side मा लेखने गरनुस is equal to दियर एवडा हमी sentence लेखसों याँ वाक्य लेखसों त्यो sentence लेखेर is equal to को right side मा त्यो कुरान लेखनुस जो तपहले निकालनू पर ने हो प्रश्णमा जे सोधिय को उन्ज त्यो लेखेंच है त ते हिसागले हामी आपनो भासा याँनेर डिफाइन गरसों याँनेर लेखेंच लेखेंच सो हेर नुसकासर लेखने समय बंदा पहला 25 किलो चामल को मुल्य बरावर 12 से 50 एक दमे सजिलो क्वेश्णमा दियेगो सायो अब तमाई के गरनों उन्जा बंदाहेरी एता पट्टी रहेगो जुनियो 25 किलो चा एलाई एक माँ परिवर्थन गरनोंच ये तहो यूनिटर मेफ़ड पहला एक को बहल्यो निकालनी सो 25 किलो चामल को मुल्य 25 किलो चामल को मुल्य येदी 12 से 50 परसा वनी एक किलो चामल को मुल्य कती होला तब युसोचे रा उत्तर दिनूस कॉम होला की बेसी ओला कॉम होला डेफिनेटली 25 किलों को 12 से 50 पड़ने सा अणि 1 किलों को कॉम हुंच कॉम को मतल़ा भाग गरने ता कॉम मनिवरी जले मने भाग गरने 12 Rudra 15 लाइ 25 ले भाग गर दिने यो हालचाम रो 50 येसं रिकार्णन शक्ननुच 25 गुणा 5 x ব 25 वहाल़ो इतरीयो ता 1 किलो चामल को मुल्य 50 परने रहे paths आप आमलै निकालने कियो 40 किलो चामल को मुल्य निकालने तप फेरि дост сохран 26 किलो चामल को मुल्य निकालनुचा ये के गर्नोंच यो जुन एक कीलो को मुल्या आया होचा येसले चालीस लाइ गुणा गरनू किन वनी अवता 20 लाग्षा तब 50 गुणा चालीस आमी करदीन चाओ रयो भयाल चा रूद 2,000 रुपीज इसको एंसर हो येनुस कदी सजिलो चा येवो हो युनिटरे मैथड को कंसेप्ट जुन गुरा हमला दिएगो सहता साइड मा लेप्ट साइड को वैल्यू येला ये सुरू मा एक मा परिवर्तन करने रत्यस पजाडी सोदेगो चीज निकालने लाइसला हमे येवटा और को तरीका वड़बनी सॉल्व बनना सक्सों मैथट टू येसमा सुरू मा येवटा टेवल बनावने कोस्ट र क्वांडिटी जुन्षू के अगाडी पसाड़ी लेखे बनियोंच तरमत वाला इसको प्रपर तरीका बन्दीन्च पईला हमेशा त्यों चीज लेखने जसको भैल्यू आमले निकालनोंच जसको यो प्रश्ण मँ चे निकालनोंच तपाईले skipping Heading पॉल्यी है निकालनोंच दम्यू होनु पर्यों cost वाला Heading दोसरो होनु पर्यों चामल को मात्रा चामल को मात्रा ये ता बुठ्टी लेखने सकनोंच यो दोसरो Heading आमले दिनैव अब तब यानिरा भैलियोर रागनुस 25 किलो चामल को मुल्य बारसे पसाज तेसब चालिस किलो चामल को मुल्य लाई एची नामले X मान दियो अब अब कमपैरेशन गरनुस की कोस्ट रा कॉन्टिटी गो बीशमा कस्तो संबन्दाउंच अगी मलताबला बताए, डाइरेक्ट वेरियेशन हुँँँछ कसरी, जसरी मात्रा बाढ़शा, कोस्ट पनी बाढ़शा जसरी मात्रा कॉम उँँच, कोस्ट पनी कॉम उँँच तेसले एरनुसियानिरा एरो दीरो सम्झावनी कोसिस गरेखुश यो arrow को direction र यो arrow को direction योड़ेपट्टी स स दुईटे माती कि तरीक फर्क है का सन तवाहिले चाया हीगो बडय दुईटेलाइ तल हो तरीक फर्का ओना शकनों छ कुने समास्या माईा न यो खाली होटा संकेत मात्र हो कि 2 रुश्मा direct variation चा बनने संकेत मात्र हो हैता चो येदी दुईटे को बीच माँ टायरेट वेरिएशिन्स हो बने एसता प्रशनला हाल गरदा है रही आमी के गरसाँ क्रोस गुणा गरसाँ क्रोस गुणा को मतला 12 से 15 ले यो 40 ले गुणा होंच और एक्स ले चाई यो 25 ले गुणा होंच यो खयाल गरनुस है ता कईले बनी दुई योटा चीज हरू येदी डायरेक्ट वेरिएशिन्मा रहे कासन बने तबाई एक्तम सजिलो संग एंसर निकालनो सक्नोंच चो क्रोस मल्थिप्लाई गरेर शॉटकट टेक्नीक चो येरनुस अब एक्स इनको कामो यो एक्स ले 25 ले गुणा गरदा हेरी आमिसंग बयालच 25 बराबर 12 से 15 ले 40 ले गुणा गरदा हेरी यो बयालच 12 से 15 गुणा 40 अब यो 25 ले भागमा जार देनुस ता एक्स बराबर 12 से 15 ले गुणा चा अलिस डिवाइड बाइ 25 ले ले हाल गरे बची तबाई को 218 जत्ती एंसर आयाल साइत यो इसको शॉटकट टेक्नीक तबाई कुणे पनी मैतर लगावनों सक्नोंच क्वेशन नमबर टू इप दा कॉस्ट अफ 12 कॉपीज इस रुपीज 480 तैन हाव मैनी कॉपीज कैन बी बाट फॉर रुपीज 600 12 वटा कापी को मुल्य रू 4 से 80 परस बने रू 6 से मा कती वटा कापी किन्न सकिन्च यो एसमा आम ले के निगलने हो कॉपी को संख्या निगलने हो तैसले आपना बासा लेग दाहरी कॉपी को संख्या लाई राइट साइड मा लेखने हो से इस इकोल डू ओ एता साइड मा लेखने के कॉपी को संख्या लाई लाईण दो सब आमे बासा मिला हो सो नमबर अफ कॉपीज दैट कान बी बॉट फा रुपीज 480 कोपी को संख्या हमेशा राइट साइड भाई ता येदि 4-8 मा बार ओड़ा गपी किन्न सकेंच वने पहला हमी यो 4-8 लाई एक मा कन्वर्ट गरशो एक रुपया मा कती ओड़ा कोपी आउला कम आउला की बेसी आउला कम आउला थेशो गए एक रुपया मा कोपी को संख्या कती ओँच बार भाग 4-8 क्यो 4-8 तला जरी आलेव अने अब आमले निकालनोच 6-8 रुपया मा कती कोपी आउँच बेसी आउला ता बार बाई 4-8 गुणा 6-8 अब इलाए सिंप्लिफाइगर देनो बार ले 4-8 लाई 4-8 पटक 4-8 ले 6-8 लाई 5-पटक सो पंदर तला जरी आउए एंसर हो इजी गारत लागी रासे नो अवला एरनुस एक दम सजीलोच 4-8 रुपया मा 12 कोपी 1 रुपया मा कॉम कोपी 6-8 बड़ी कोपी कॉम बनिविची भाग गरने बड़ी बनिविची उणा गरने और कॉपी र कॉष्ट को बीच मा रिलेशन कें उंच डारेट रिलेशन उंच दैरनुस दुईटे ति रको एर र माथी परकेगो छ कापी को मात्रा बड़े वने तिनको कॉष्ट बनिवढचा मुल्ले बनिवढचा कॉपी को मात्रा गटे वने પસ્પણી ગટચ એ સે વકે પહ્યશુ઺ુલઈત વકરની . ડારેટ વકરને ? ક્રસી ગેરને 12 લે 12 લે bak enfin X લે minus x ले 480 लाइ ता x ले 480 लाइ गुणा गरता हैरी 480 x बोर र 12 ले 680 लाइ गुणा गरता हैरी 12 गुणा 6 बोर अब यो 480 लाइ भाग मा चार देनुस 12 गुणा 6 डिवाइड भाइ 480 रहे लाइ तबहे ले सिंप्लिफाइ गर लोग वाए वने ठाके पंद्र एंसर आयाल सा मातिचस्ते है इता question number 3 if 30 man can do a piece of work in 10 days in how many days will 20 man finish the work 30 जना मानिस लाइ कुने काम गरन 10 दिन लाइस बने 20 जना मानिस लाइस स्वो काम सकन कथी दिन लाइस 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 इस्वाँ मामले के निगालने यो कती दिन लाइस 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 so is equal to side मा के लेगने ओ, days लेगने ओ, इता दिन लेगने ओ टे किसाम मा बासा मिला ऋनू 30 जना मानिस ले कुने काम 10 दिन मा गरना सक्षन अब यो 30 जाइट अपाईले एक जना मानिस मा convert गरने हो ता एक जना मानिस ले त्यों काम कती दिन मा गरला सोचेर बननों जेत त्यों न भुजे न सीधा भाग मा जहारने काम जाई न गरननों अलाई हर कोईशन मा देशतों हो देन अलिक सोचनुस तीस सना अलाई कुने काम गरना दोस दिन लाग्स येरी मानों मानचे को संख्या गटायर आमले एक गरने हो तेसले एक जना लाई काम सकना था बेसी दिन लागला था कौम दिन मात गरना सक्दे न तेसले आमले के गरने हो भाग को सट्टा मा गुणा गरने हो दोस इन टू तीस एसरी यो बूजनों सियो किनो यो भागमा गवयर किन वसने एक जन मांचिल आए 20 दिन लाँशा 20 देसले कुणा करने और अजी औगमा वने हमिसांगmış20 जन मांचिए ह्या आये तक 20 जन मांचिल आखियें कौम दिन लाँशा उब यो वे स्त भाईगे भागमा जान्छा रो एसको एंसर आयाल्षा काड़ दिने हो पनिविशी 2 5 जा 10 15 देज पॉंदर दिन लागने रहेचा तो यह कुराई आनिर लेक्षी कुछा तीस जन मांचे ले 10 दिन मा गर्षा एक जन मांचे ले 10 इंटू 30 दिन बड़ी दिन मा गर्षा रा मांचे को संख्या 20 भाय वने काम दिन लाग्षा तेसली 20 ले भाग गरे रा 15 दिन एसको एंसर आया अब एसको और को में रड़ेनोस तालिका बनायार नम्बर अब अब डेस अनि एता मैं सुरुमा तीस जन मांचे दियेगुछा रा 10 दिन दियेगुछा अब मांचे को संख्या 20 भायाले राब हमले निकालनूसा कोती दिन लाग्षा यो दुयोटा को 20 मा कस्तो संबंध हुँँचा अगी ने उधारण मा तपयला मेले बताये नम्बर अब अग डेस संख्या गोठे वने दी नरोब अडए आलसा तेसली यो दुईटा अईरो यह न उसतो बीबरी दीशामा असो यो अता साइ सेलाइ चुछना गूणं सीधा चुछना सा में पहन दोट को सेला चुछना आंसर खेलनों सकती हीजी सा असा एसको लागे वट और को मैथाट पुनी सा इसरे पिनी करना सकनूंसा अगी ने मलता माला बताये मैंटर देज वाला क्वेश्चन आए मेंटर देज मातर सायसमा आवार अरो सायनन सो खाली दुटाची इस गोणा होने भाए M1D1 बराबर M2D2 इस ररा इसले करणा सकनूंसा अब म1 ने लागे नूस और M1 ने वाला रागे नूस 10 पिस न आमाइच दो से न अमाइच दो सेलागे नूस 10 था working 12 hours a day how many hours should 40 men work to finish the work in 18 days 30 जन मानिस ले कुने काम 10 दिन मा सिद्ध्याउन दिन को 12 घंटा काम गरनू पर्चा वने सोही काम 18 दिन मा सिद्ध्याउन 40 जना ले दिन को कती घंटा काम गरनू पर्ला कती घंटा आवर्स निकालनू सामली आवर्स आवा भासा लेक दाहरे के गरनू पर सा इस इक्वल टूगो एता साइड मा आवर्स रू लेकनू परियो आवा भासा ते इसाबले मेला उनुस्तिक सा यो इंगलिस माँ कन्फियूज नू परने की से न एकदम सजीला भासा सा नेपाली मात अब आवा एक ट्रांसलेट गरनू लेकना सकना है अनू साइगा के गारस है न तीस जना मांसे ले थर्टी मैन एवटा काम दौस दिन मां गरना सक्सन दिन को बारा गंटा काम करे रहा सो आमले सेंटेंस कसी रू लेके हूँ थर्टी मैन केन डू ओ वक इन टेन डेज वकिंग ट्वेल आवर्स लास्ट मा आवर्स आवनो करे रही और उजेस विया गाड़ी पजाने लेकनू सत्यों लास्ट मा आवर्स आवनो करे रही अब हामी यो 30 र यो 10 यो दुईटेलाई एक एक मा परिवर्तन गर्शान पहला कसको पालो जसको स्टार्ट गरे बने हुँँच पहला आमी डेज बाटे स्टार्ट गरो पची मैन्तिर जाओ लाई त अब इरनुस नेक्स लाइन मा केशा मान्चे को संक्या 30 नाइस तर यो 10 दिन को सट्टामा एक दिन बयालियो मतलब दिन मैले काम गर्दी दिन काम हुणू को मतलब 30 जना मान्चे ले त्यो काम अब एक दिन मा सक्काउनूस पहला 10 दिन थेवनी अरगो आत्मा अब एक दिन मा सक्कावनूस अवने काम गंटा लागशा कि बेसी लागशा बेसी लागशा तब बार गुणा 10 मुल्टिप्लाइब वह यानिर यो 10 भागमा जोरे नाई बेसी लागशा अब मानों मांच वह संक्या वनी एक बयाले यदी 30 वड़ एक जना मांचे मात्र आया वने अब आता जन्बेसी लागशा सो एक जना मानसे ले एक दिन मा काम सक्कावनूस होने कदी गंडा काम गरने सब का सब गुणामा 12 इंटु 10 इंटु 30 चतिसे गंडा अब हामी बिस्ताराई प्रश्ण का अरु कुरालाई येसमा समावेश गर्शों अब प्रस्णले के सुधे को थियो अब लारी 40 जनाली अठारा दिन मा काम सक्कावनूस होना चालीश जनासन् अब यानिर थब दे जालोश तो जसरी यानिर एक दिन थियो अब यो एक दिन को सट्टामा अठार दिन दिन लाए बढ़ा अनोश है ता ता one man can do the work in 18 days 18 days दिन बोड़े व दिन बोड़े पसी ता बाएको गंटा के बायालश काम बायालश सो अठार ले भाग गरिंशे यानिर 36 से बाई 18 ठीक तेस पसाड़ी यो one man को टामा 40 man 40 man can do the work in 18 days इन मांचे को संख्याबनी बोड़े व आवर्स हरो ज़न कम बायालश दिवाइड बायालश दिवाइड बायालश दिवाइड बायालश तो दूइसेला चालिसले बाद पास गट्टा तो यो प्रश्ण मा आमले क का सब यानिर गुणा मा गए पची जुन-जुन कुरा हमलाई प्रश्ण मा अरू दिये गो थियो 18 दिन रचालिस दिन यो दूइटे ले क्योंच बाहाग उन्च इद पहला 18 ले बाहाग उन्च तेस पसाड़ी 40 ले बाहाग उन्च र अंतिम्मा आयको तबायको आंसर हुन तो नंबर अ आवर्स फर्स्ट मा आया अनि मैन रे डेज पसाड़ी 40 लेके बनीऊ उन्च जुन-जुन्ष्ट वाटर मा अब इत क्वेश्चन मा दिये गो चीज जरू लेकनू 12 गंटा 30 ल मांचे 10 दिन लाक सा एक्स आवर्स मोह 40 ला मांचे 18 दिन मां आम ले काम सपनो पर यो पईलो वाला जुन्द कुरा सो, यो फोर्स्ट वाला कुरा, यो फोर्स्ट वाला कुरा को arrow जुन्षुगे डाइरेक्षिन मा देएवनी उन्छ, मयले यान एर माती पट्टि दिएगुछो यहता साइड माई आरो सो, अब आमी यो hours र मैणला है कुमपायरेशन गर्सु सो रर्मसंगा सोचनू वंळा और एंशर लेकनी सजलों उन्ज़ मैन र था ओर हो बीच महां हमेशा इंडायरेट रिलेशन उन्छा मांचे को संख्या बोढ़ायो वह वह वने कौम गण्टा कामगरी मैंनी चौल्छा मानसे वो संख्या कॉम सह वनिया धेरे गंटा गाम गरननों बड़सा करी सो मैन रा आवर को बीसमा इंडारेट रिलेशन बहा को उनाले यो केस तॉल पट्टीस को मुख सा यो मातिस यो तॉल सा मतलब यो दुटा को बीसमा इंडारेट वेरेशन सा अब यो नमबर ओ आवर लाई डेस संग कंपेरेशन गरनों मैन हर डेस को कंपेरेशन होता ने था जे चीज तवाले निकालनों सा नी तो चीज को कंपेरेशन माकी और उसंग गरने हो अब आवर लाई मैन संग रा आवर लाई डेस संग अब आवर रा डेस को बीसमा पनी के होंचा इंडारेट रिलेशन होंचा मतलब दिन को काम गंटा काम गरने हो वने दीन औरो बेसी लाक्सन रा दिन को बेसी गंटा काम गरने हो वने दीन औरो काम लाक्सन यदि आवर्स बोड़े हो वने दीन गोड़ स, आवर्स घोटे हो वने दीन बोड़ स, तेसले आवर्स डेशको बीस मा इंडारेक्ट रिलेशन यो पने तलपत्ती, यसको बी परेट, ओपोजित, ठीक सा, अब आमने के गरने हो मन्दायरी, यानि आमने के पायों, यो सपपई इन डायरेक्ट रिलेशन मा चन, यो दू योटाची जरू इन डायरेक्ट रिलेशन मा चन है, तो के गरने, सीधा-सीधा गुणा गरने, multiply parallelly, डायरेक्ट गववची, crosswise गरने, नत्र के गरने, सीधा-सीधा multiply गर दिने, है, तो यो कतिभायालच, 12 x 30 x 10, 12 x 30 x 10, औनी x x 40 x 18, तो एक साइड मा लेखनो x x 40 x 18, और को साइड मा लेखनो 12 x 30 x 10, रेलाय होल गर दिनूँज, इन डायरेक्ट गर दिनूज, इसरी आमी निकालनो सक्सा होई, सीधा-सीधा multiply गरनूज, रेक्स को गैल्यू निकालनोज, औथवा, सबसी सजीलो तरीका, मैन, डेज रा आवर्स आमलाइट दियेगो सावने, m1, d1, h1, बरावर, m2, d2, h2, इसरी लेख दिनूज, डायरेक्ट एंसर राया होल सा, बहल्यू रियावड राख यालनुज, यो टेबल बट, तालीगा बनायारा, और यो लेखनो अला, ठीक्सा, यो डायरेक्ट नो लेखनो अला, पहला ताल गरने साइता, question number 5, 12 typist work for 4 hours per day to type a book in 18 days, in how many days will 4 typist type the same book working 8 hours per day, अगाट जस्ते प्रस्न, मान से खो संख्या सा, आवर स, दीन सा, सबाता तबाले वाले लिस्टी की सगनु आवला, कईले पनी यो मैन, देज, आवर आवने बित्धिके दिमार्पा खिलनू परेयो, m1, d1, h1, and m2, d2, h2, value राहने साथ, तबाई को कीबायाल सा, एंसर आयाल सा, ठीक सा, एसरी करनु वाला, अब या निर मत वाला, यूनितरी मैताट से, सम्झाए दिन सु, अगी जस्ते हो, के निगालने वेस्मा आवले, कथी दीन बनी राहा है, दीन, तो is equal to go, एता side मा दीन राहना ह अब या वैवन सेश्मा भासा कसरे लिख्या हुँएँशा, बारजणा टाईपिस्त ले, दीन को चार गंटा काम करे मोने, उटार दिन लाक्छा, लास्ट मा दीन च, जे निगालने वे लास्ट मा आयो, अब आमी यो बारज़ यो चार लाई, एक परिवर्तन करसो, पहला यह 4 आवर्स बटाई त यह 4 आवर को सट्टामा नेक्समा 1 आवर बाकी भास आते स्ते यह 4 आवर को सट्टामा 1 आया याने 12 टाइपिस्ट वोकिंग 1 आवर यह दी गंटा गटाई दीन बड़ियाल स कॉम गंटा यह दी तपाई काम गरदे हुनुँँच वने डेफिनेटली दीन बेसी लाग सो यह 4 कस्मा जांस गुणामा बहा गए नहीं त अठारा इंटुचार अब आमले टाइपिस्ट को संख्यापने गटायाओ एक गरदे हुन एक टाइपिस्ट ले एक घंटा काम गरे वने अच बेसी दिन लाग सो त बारा गुणा बहुत तर यह 8 ऊंशक्टि दिन ब ओ अब आ हामी यह 1 एक खो घलू आए से की वसी प्रस्नमा दिए को अरु जे कुरासं त्यों या एद्जस्ट कर सो जो प्रस्नमा अरुकेसं 6 घंटा दिये को सा रं 8 उन हो सार शना टाइपिस्ट दिये गो सा फो यह एक घंटाला अब हामी 8 घंटा बनाए राशं, मतलब हामी आवर्स बड़ाई राशं, आवर्स बड़ाई राखनु वासवने दीन औरु कम बयाल्च, जो भाग मा चान्च यह 8 है, और अनि तेस पसाडी एक टाइपिस्ट वड़, 4 टाइपिस्ट मा गई राशं, तो अज कम बयाल्च, जो सब का सब गुणा मा गई, पच्छी हामले 8 आवर र 4 मैन को लागी निकालना है री, 8 ले बनी भाग गरेऊ, र 4 ले बनी भाग गरेऊ, तेसले दिन को संख्या कौम गरदीन स, रान तिम मा तबाई गो एंसर आउसा, इसर बुजनूस, अब मैतद 2 मा टेबल बनाऊनूस, ड दिएको चीज वरू पहर नूस यसमा, राब अब कमपारिजन गरनूस, यानि रा रो द्वारा जनाएको स, यो डेज हो, यो ताइपीस्ट हो, अब तब एत्ती गुरा बुजनूसकी ताइपीस्ट वनेगो नी मानसे ने यो, रा मैन र डेज को 20 मा हमेशा इंडारेक्ट र यारे मारा के गरने, सीधा-सीधा गुणा गरने, यो तींटा, और यो तींटा, चीधा-सीधा गुणा, तो 8-12-12-4, एकसाइड मा यो चा, 8-12-12-4 और और, x-4-8 एकसाइड मा यो चा, या वोड़ा x को वैल्यो निकालूस, 27 आल सर्था, सब शें सजीलो के त à? सब सें H1 बराबर M2 D2 S2 M1 को ठाउमा बार टाइपिस्ट को संख्या D1 मने को अठार H1 मने को चार M2 मने को चार D2 मने को X S2 मने को 8 Simplify गर दिनू 4 4 cancel 4 दुनिया 8 4 थिया बार 3 इंटु 9 9 थिया सर्ताइश X को बेली 27 डाइट एंसर Just like कोई बनना बुलना लाइथ लाइट लाइट लाइव वीडियो को लास्ट कुछिन कुछिन नुबर 6 The cost of 15 desk and 2 tables is Rs.4,000 If the cost of 10 desk is equal to the cost of 4 tables Find the cost of 12 desk and 3 table 15 वडा मेच्र 2 वडा table को मुल्यरू 4 जार रवेकुस यदि 10 वडा मेच्को मुल्यर 4 वडा टेबल को मुल्यर बरावर 6 बने 12 वडा मेच्र 3 वडा टेबल को मुल्यर कती होला यो निकालने लाइश्टो टाइप को प्रश्ण मा तबै शुरुवात हमेशा क्यो लाइन वडा गरनूस जस्मा यो इक्वल बनेर लेहक होंच जस्ते यानिरो cost of 10 desk बरावर cost of 4 tables तामले पहलो लाइन ते लिखने हो cost of 10 desk is equal to cost of 4 tables निपाली मा पन्नू पर दाहरी 10 वडा मेच को मुल्यर बरावर 4 वडा टेबल को मुल्यर अब अब तवाई एकदम जामर सुन्दो से कसरी होंच यो प्रश्ण होग test पसाडी हामले यावड के गरने हो बंदाहरी यो 10 लाइ एक मा convert गरने हो unitary method the cost of 10 desk बरावर cost of 4 table होंच बने cost of 1 desk बरावर के होंच यो 10 भाग मा जार सा 4 by 10 table होंच सिथा सिथा भाग मा जार दिने हो 4 by 10 table लो अब तवाई के गरने हो बंदाहरी यो जोन लाइन सा यो लाइन जानिर आमले योटा desk को मुल्य निकालेगा सा table को रूप मा यो लाइन को साहताले यो प्रश्णम्मा जा जानिर desk को पूरा गरेगो सा test light table मा परिणत गरनोस जस्ते यानिर कती साबनारी सुरूमा 15 ओटा desk सा ता आमले यानिर पंदर ओटा desk को मुल्य निकालने हो कसरी निकालने जुनियो 4 by 10 आयगो सा 4 by 10 गुणा पंदर गर्दीने ता पंदर इंटु 4, 60, 60 by 10 गर्दीने हो बने भची चायाल जा येसको मतलब 15 desk को मुल्य चाओडा table बरावर सा ता पहिला यो पंदर डेस्क लाइब ओनी टेबल को फ़र्म मा चेंज गर्ने हो अब औरको कहानीर डेस्क चाहामी एड़सो ता यान लाश्मर रहेचा 12 ओटा desk ते तरी गाले 12 ओटा desk को मुल्य निकालनू ता 12 ओटा desk को मुल्य गति उन्च यही 4 by 10 ले गुणा गर्ने हो बारालाई 4 by 10 इंटू बारा गर्ने हो बने 12.48 48 by 10 बरावर 4.8 ताब यहला 24 by 5 पन लेखना सकना हो उन्च प्रेक्शन मा पोइंट मा लेखे बनी हो उन्च यह दी डाइरेक्ट आजर आई रासा बने है 4.8 टेवल्स ताइसको प्रोसेस भुषनो पहला आमले सुरुवात का अवड गरेऊ इक्वल्स ना बराबर वाला कंडिशन दियेगो शत्या अवड पसी आमले एवटा को बहल्यू निकालेओ तब आले चाहेगो बहेसमा एवटा टेवल्स निकालना सकनो उन्थियो अब एता साइड मा आमले डेस्क लेहेको नाले यो डेस्क लाइ एक माँ चेंज गरेको औनी यो लाइन को साहेताले बाटी जती प्रस्णमा जहाँ सानी रा डेस्क को कुरा होसा तेयो सब डेस्क को मातरा लाइ टेबल को परम मा चेंज गरेओ अब एरनुस कोईशन को फर्स्ट लाइन मा कसको कुरा चलेगो थियो 15 डेस्क रा दूई टेबल 15 डेस्क रा दूई टेबल लाइ यो प्रकारली लिखना सकनों जब पंद्र डेस्क भनेको ता चा टेबल हो यो लाइन हेर नुस तेसर वाला पंद्र डेस्क भनेको चा टेबल बराबर हो ता पंद्र डेस्क लाई हटाओनुस एसको साइड मा चा टेबल लेकनुस र दुई टेबल जस्ताओ तेस तई टेबल रडेबल लाई जोडे र टोटल आट टेबल भो है ता तेसे गरर हमले निकालनों कसको सा 12 डेस्क रहा 3 टेबल को तब 12 डेस्क रहा 3 टेबल मा 12 डेस्क बने को 4.8 टेबल हो या निकाली सगी हम लिए तेसले 12 डेस्क लाइ हटाऊनुस 4.8 लेखनुस 4.8 मा 3 टेबल जोडे रहा 7.8 टेबल रापत अवाले के बुझने हो गन्दा हैरी यो जुन शुरूमा 15 डेस्क रहा 2 टेबल भनी रहा थे हो यो भने को सन्यूकत रूपमा की हो 8 टेबल हो है तब तेसले यो 4.000 बने को 8 टेबल को मुल्ले हो हो तेग रहा या लिखने cost of 8 टेबल बराबर 4000 अब यो 8 लाइ 1 मा चेंज गरनू cost of 1 टेबल भने रहा उस कॉम हुँँच तेसले भाग हुँच या 4000 बाइ 8 पांसे रुगया पर से योडा टेबल को तामले निकालने की हो लास्ट मा 12 डेस्क रहा 3 टेबल तार 12 डेस्क रहा 3 टेबल भने को कति रहा चा 8.8 टेबल ता 7.8 टेबल को cost पर आमर यो पांसे ले गुणा गर्दीने 7.8 लाइ ता पांसे गुणा 7.8 गर्दीनुक रहा उन्हे उन्चालिस से रुगया तबाई आंसर आयांसर ये हो हमली निकालने तवरीगा यो क्वेशन लाइ इसरी solve करनोसा इसता जुश्य के क्वेशन आऊसा बिल्गुल ये तरीगा वोड़ा होल करनोसा असा इसलाइ solve गरने वोड़ा और को तरीगा दिमाग माया आयो तिमा तबाला पांसो ये ता LCM मेतोड कुनी कुनी competitive exam मा fast निकालना को लाइ काम लागी हाल सा अब हामलाए question मा 10 रड़ा desk बराबर 4 रड़ा table को मुल्य दीएकुसा पहला की करने 10 रचार को LCM निकालने ता LCM निकालने मेरी हमले 10 रचार को अपने बसी एक दवे सजीलो 20 आया हाल सा बीस लाइबन 10 ले पांग जान रचार ओड़ा table को मुल्य बनी कियो 20 रुपया तुटे पराबरसन येदि 10 ओड़ा desk को मुल्य 20 रुपया हुँसा अबने एक desk को मुल्य को थी होला 20 रचार ओड़ा table को मुल्य 20 रुपया हुँसा अबने एवटा table को मुल्य को थी हुँसा 5 रुपया 20 रुपया तो प्रश्न अनुसार्त कतियो 4000 हो एसको मतलब हामले 40 लाइ 4000 बनावनुसा तो जुन्यो 40 हामले निकाले हुए एंसर हो एस लाइ प्रश्न माद दियेको 4000 बनावनुको लागी कतिले गुणा गरनु बरला 100 ले यो 100 लाइ क्ये बनीन्च मुल्टिप्लाइंग फैक्टर गुणन कारत भनेर बन्ने गरीन्च ए योटा डेस को 2 ilुप्या सब्ता बार डेसको 12 इंटु 2 योटा टेबल गो 5 रुपई सब्वने 3 गुणा पास द बार इंटु 2 став 25as 120 प्लस पंद्र हुए 49, तरोगी ने मल्टिप्लाइंग फैक्टर कदी निगाले थे हूँ 100, तो यह 49 लाइ 100 ले गुणा कर देनुस, तो अन्ती मैंस राऊज़ तपाएगो 400, तो यह रिपन निगालना सकी निगालना सकी निगालना सकी निगालना, LCM मेथड वड़ हुट है लो यो वीडियो मा एती नहीं, होब यो वीडियो मा तपाएले यूनिटरी मेथड को बारे मा केही बेसिक जान करे साय पक्के पनी पावन हुएको अला, आजर डिस्कस करे को क्वेशन सर लाइ रामरसंगा प्राक्टिस गरननु अला, यसले तपाएको को कंसेप लाइ अज बनावने साय रताबाला ये बंदा गारो कोईशन सर रू सौल गरनना धेरे हल्प मिलने साय